तो जेन्युइनली आजकल SmackDown का शो देख के एक लंबे टाइम बाद ऐसा लगा नहीं भाई अब मजा आने वाला, अब जनरल मैनेजर वाली चीज आके वापस आई है तो वॉर गेम्स तो होगा ही, और ऊपर से jey Uso को अलग से दस हजार डॉलर का फाइन पड़ गया। So hello everybody and welcome back to new video. WWE का जो आज वो SmackDown का शो है वो एंड हो चुका है, जहां पर जनरल मैनेजर ही आपस में भिड़ते हुए नजर आए। jey Uso ने सरप्राइज अटैक तो किया जिमी ऊसो के ऊपर, लेकिन उसका भुगतान पड़ा उन्हें दस हजार फाइन, वो भी डॉलर्स के अंदर। अब क्या कुछ हुआ SmackDown के शो में, ऑफकोर्स उसके बारे में तो बात करेंगे, प्लस कुछ अपडेट्स हैं जहां Randy Orton को लेकर एक बहुत अच्छी वाली न्यूज है। प्लस हम लोग सर्वाइवर सीरीज के पहले वाले अपने crown jewel शो के बारे में भी बात करेंगे, क्योंकि crown jewel की जो ending है लग रहा है डब्ल्यू डब्ल्यू कुछ भयंकर वाली प्लान कर रही है। अब ये कुछ अपडेट्स के साथ में तुम्हें वीडियो को देखना पड़ेगा पूरा बस एंड तक। So without wasting any time let's begin this video. देखो वीडियो को बारे में शुरू करने वाला हूं हमारे SmackDown वाली चीजों के साथ में, जहां पर जॉन सीना शो पर आ जाते हुए नजर आए। जॉन सीना आते रिंग के बीचों बीच में सीना एक तरह का रिटायरमेंट वगैरह टीज करते हुए नजर आए। सीना बात करते हैं कि इस तरीके से दो हज़ार से ऊपर दिन हो चुके हैं, उन्होंने डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर कोई भी सिंगल सेक्शन के अंदर जीत हासिल नहीं की है। अब जॉन सीना जब इतनी सारी बातें कहते लग रहा था कि वो रिटायरमेंट वगैरह भी हिंट कर रहे हैं। सोलो सिकोआ आते हैं एक तरह का मैच का चैलेंज एक्सेप्ट करने के लिए कि अब वो सीना से फेस करना चाहेंगे। अब जब जॉन सीना सोलो सिकोआ दोनों रिंग के बीचों बीच में होता है, अच्छा खासा स्टे डाउन टाइप होता है, तो अचानक से jimmy Uso जो कि रिंग साइड के ऊपर थे उनके ऊपर हल्ला बोल हो जाता है। और एक बंदा होता है जो कि ब्लैक हुडी के अंदर होता है और एकदम पूरे काले कपड़े पहना होता है, वैसे जैसे जिमी ऊसो ने आके अटैक किया था jey Uso के ऊपर। और इस बार और कोई नहीं, चीजें डेजा वू हो जाती हैं, थोड़ा रिवर्स होती है चीजें, और jey Uso एक्चुअल में आते हैं उस वाले कपड़ों के अंदर और वो लगातार आके अटैक करने का ट्राई करते हैं जिमी ऊसो पे। सिक्योरिटी गार्ड्स आ जाते हैं, जिमी ऊसो एकदम दौड़ते हैं भैया जैसे, ताकि किसी तरीके से बचते हुए नजर आए। अब जब सिक्योरिटी गार्ड वगैरह आते हैं तो ये सारी चीजें किसी तरीके से हटती हैं, लेकिन हाँ जब jey Uso और jey Uso का ब्रॉल होता है, जो क्राउड का रिएक्शन था जे को देख के वो एकदम अलग भयंकर लेवल का था। अब मैंने कहा ना वीडियो की स्टार्टिंग में कि भैया इस अटैक का जो एक तरह का भुगतान है दस हजार डॉलर करना पड़ रहा है jey Uso को। होता क्या इसके अंदर हम लोग बैक स्टेज सेगमेंट के अंदर देखते हैं कि एडम पियर्स जो कि एक्चुअल में मंडे नाइट रॉ के जनरल मैनेजर है वो भी थे बैक स्टेज पे। अब जो निक है जो कि SmackDown की जनरल मैनेजर है वो बैक स्टेज के ऊपर कहते हैं सिक्योरिटी गार्ड को भैया जल्दी से ये जिमी ऊसो को सॉरी jey Uso को और एडम पियर्स को यहाँ से बाहर करो बिल्डिंग से, क्योंकि ये लोग मंडे नाइट रॉ के लोग हैं ना, ये SmackDown है, ये मेरा ब्रांड है। अब यहाँ एडम पियर्स समझाते हैं कि भाई किस तरीके से पहले अटैक जिमी ने किया था ना बेसिकली, तो jey Uso आके तो उल्टा करेगा चीजों को, लेकिन निक यहाँ पर उल्टा दस हजार डॉलर का फाइन इंपोज करते हैं, कहते हैं मेरा SmackDown है, ये मेरा शो है, यहाँ पर रॉ की सुपरस्टार्स अलाउड ही नहीं है, तो इसलिए jey Uso को फाइन पड़ता है। एडम पियर्स कहते हैं ठीक है भैया लेट द वॉर बिगिन. अब मजा आएगा सर्वाइवर सीरीज को लेके मुझे लग रहा है, क्योंकि अब वो बात आई ना general manager versus general manager वाली डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी में। अब चलो बढ़ते हैं इसके बाद वाली क्या चीजें होती हैं। तो शो पर लोगन पॉल आते हुए नजर आए। लोगन पॉल माइक स्किल आज अपने दिखाते हैं और चैलेंज एक्सेप्ट करते हैं रे मिस्टीरियो के साथ में उनके मैच के लिए। होता क्या लोगन पॉल कहते हैं जब आखिरी बार मैंने रे मिस्टीरियो को हराया था, डोमिनिक उसका बेटा था, रोमन रेंस एक्चुअल में आके रेसल कर रहा था, और एलए नाइट के बाद सिस्टम एक ढंग की नौकरी भी नहीं थी, तो ताना सबको मारा है, लेकिन अल्टीमेटली बात कंफर्म है। अब लोगन पॉल वर्सेस रे मिस्टीरियो का मैच होगा crown jewel शो के अंदर। तुम्हारी क्या एक्साइटमेंट है इस वाले मैच के लिए, या तुम्हारे हिसाब से तो मैवरिक डिथ्रोन कर पाएगा रे मिस्टीरियो को? बात करते हैं शो के मेन इवेंट के बारे में, तो इयो स्काई का आमना सामना शार्लेट फ्लेयर के साथ होता है। रिंग साइड के ऊपर डैमेज कंट्रोल होती है जिसका फायदा मिलता है इयो स्काई को, और वो फ्लेयर को हराते हुए नजर आई चैंपियनशिप रिटेन करती हैं। अब मैच खत्म होने के बाद भी अटैक होता है, तो अल्टीमेटली बियांका बेलेयर का कमबैक होता है। बियांका बेलेयर ने आके बचा लिया है शार्लेट फ्लेयर को और कुछ इस तरीके से SmackDown एंड होता है। मुझे लगा शायद बियांका ऐसा हील सुपरस्टार कमबैक करेंगे, लेकिन बेबी फेस ही हुआ है। और ये कुछ चीजें आज की SmackDown के शो में जो कि मुझे लगा इंपॉर्टेंट है और तुम लोगों को ऑफकोर्स पता भी होनी चाहिए। लेकिन अब चलो बात करते हैं Randy ऑर्टन के बारे में एंड ऑर्टन को लेकर। अच्छा बाय द वे ऑर्टन की तरफ बढ़ने से पहले एलए नाइट पॉल हेमन के बीच में भी एक अच्छा खासा सेगमेंट होता है, ये प्रोमो सेगमेंट था और अगले हफ्ते के लिए कॉन्ट्रैक्ट साइनिंग ऑफिशियल हुई है Roman Reigns and LA Knight के बीच में। अब बात हम लोग Randy ऑर्टन के बारे में चलो कर लेते हैं और Randy ऑर्टन के डब्ल्यू डब्ल्यू कमबैक के बारे में भी, बिकॉज लग रहा है ऑर्टन की return just on the horizon है और काफी जल्दी उनका कमबैक होगा डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी के अंदर। देखो ये जो अपडेट है वो इस बार रेसल वोट्स की तरफ से आई है, जिसका स्क्रीनशॉट तुम लोग देख पा रहे हो। बताया जा रहा है जो ब्रांडिंग है, जो मर्चेंडाइज सेलिंग है, वो Randy ऑर्टन के कमबैक के लिए ऑलरेडी इंप्रूव हो चुकी है। इवन जो सोशल मीडिया प्रमोशन होने वाला, जो डिजिटल मटेरियल होगा, जब भी Randy ऑर्टन वापस आएंगे क्या क्या डब्ल्यू डब्ल्यू को डालना है, वो सारी चीजें प्लान हो चुकी हैं और प्रोबेबली जो सारी चीजें सर्वाइवर सीरीज के लिए या सर्वाइवर सीरीज के वीकेंड के लिए ही प्लान की गई हैं कि भाई हम लोग इस इस तरीके से चीज़ों को करने वाले हैं जब Randy ऑर्टन कमबैक करेंगे। तो एक बहुत अच्छी न्यूज़ है कि सारी प्रिपरेशन इंटरनली चल रही है Randy ऑर्टन के कमबैक के लिए। अब रेसल वोट्स का कहा तो तुम कह सकते हो कि एक बहुत ट्रस्टेड सोर्स वाली चीज़ है कि अगर ये लोग कहते तो चीज़ें हो ही जाती हैं। तो तुम लोग अभी मान लो भाई कि अब तो होने ही वाला है सर्वाइवर सीरीज के अंदर द वाइपर का कमबैक। एंड मैं एक्साइटेड हूँ कि जो पॉप मिलेगा ना Randy ऑर्टन को सर्वाइवर सीरीज के अंदर वो एकदम नेक्स्ट लेवल का होगा। अब बाद में crown jewel के बारे में भी एडिशनली करूंगा, बिकॉज crown jewel की एंडिंग लग रहा है डब्ल्यू डब्ल्यू कुछ मैसिव वाली प्लान कर रही है। जिस तरीके से रेसल बोर्ड से वैसे बी डब्ल्यू ई बी बूजर जो है बहुत ट्रस्टेड सोर्स है एंड उसकी तरफ से रिसेंटली एक अपडेट आई है सामने, जिसका स्क्रीनशॉट तुम लोग देख पा रहे होगे। अपडेट यह है कि डब्ल्यू डब्ल्यू वाले कुछ अच्छा प्लान कर रहे हैं crown jewel शो के अंदर, बिकॉज ये इस वाले प्रीमियम लाइव इवेंट को एक रेसलमेनिया जैसे कि ट्रीट कर रहे हैं, या फिर ट्रीटमेंट जो है crown jewel को इस साल वो एक रेसलमेनिया शो जैसा मिलेगा, जो कि प्रोबेबली ये बताता है कि शो की एंडिंग को ज्यादा भयंकर हो सकती है। रोमन रेंस एलए नाइट का मैच ऑलरेडी ऑफिशियल हो चुका, ऑफिशियली में अनाउंस भी हो चुका है, तो तुम लोग मान सकते हो कि जो रोमन रेंस एलए नाइट की मैच की एंडिंग है वो कुछ अलग लेवल की होगी। मुझे लग रहा है शायद डब्ल्यू डब्ल्यू कुछ बड़ा करना चाहेगी और ऊपर से जो कार्ड होने वाला है ना अपने crown jewel शो का वो और भी ज्यादा मैसिव होने वाला है। तो आने वाले टाइम के अंदर डब्ल्यू डब्ल्यू वाले और तुम लोग की क्या एक्साइटमेंट है इस वाली न्यूज के बाद crown jewel शो के लिए? क्या तुम्हारे हिसाब से crown jewel की जो एंडिंग है कुछ क्रेजी डब्ल्यू डब्ल्यू प्लान करेगी या फिर वही ब्लड लाइन की जो टिपिकल एंडिंग है वही हमें दिखाई देगी रोमन रेंस एलए नाइट के मैच की? चलो ठीक है, by the way that is it for today video. अगर तुम्हें ये वाली वीडियो पसंद आई है इस वाली वीडियो को नीचे लाइक कर देना, साथ ही में जो लोग चैनल के ऊपर न्यू है सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर देना चैनल को, बेल नोटिफिकेशन को करना ऑन। अब मैं तुमसे मिलता हूँ आके नेक्स्ट वीडियो के अंदर बहुत ज्यादा जल्दी। Till then bye bye, take care.